Hello friends, welcome back to my channel. मेरा नाम है शोएब अंसारी, आप देख रहे हैं CHD wellness. हाजिर में और एक नए वीडियो के साथ में। दोस्तों, जो आज की टॉपिक है वो हमारा है, क्या किडनी स्टोन की वजह से किडनी ख़राब हो सकता है क्या? तो दोस्तों, इस वीडियो को मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि पूरा एंड तक ज़रूर देखिएगा। काफ़ी अच्छा जानकारी मैं दूंगा आपको कि किडनी स्टोन की वजह से क्या किडनी ख़राब हो सकता है क्या। देखिए, सबसे पहले ये समझ लीजिए कि जो यूरिनरी सिस्टम को, यूरिनरी सिस्टम क्या है दोस्तों। जो हमारा किडनी है उसके अंदर में 10 लाख फिल्टर्स लगे हुए हैं, 10 लाख फिल्टर्स लगे हुए हैं। लगभग लगभग 180 लीटर्स फ्लूइड्स को ये जो है कि, अ, छानता है और उसमें से 2-3 लीटर यूरिन को बाहर करता है। यानी कि 180 लीटर फ्लूइड्स को छानने के बाद में वो सिर्फ 2-3 लीटर आपका जो कि यूरिन को बाहर करता है। तो सोचिए कि वो क्या मशीन है जो ऊपर वाले ने बनाया है किडनीज़ को। किडनी हमारा बॉडी में अगर आपने नमक ज़्यादा खा लिया तो कितना बॉडी को नमक चाहिए, जितना बॉडी को नमक चाहिए उतना छोड़ेगा, बाकी को बाहर कर देगा। आपने बहुत सारा कोल्ड ड्रिंक्स पी लिया, बहुत सारा आपने, अ, मीठा खा लिया, कितनी मीठा आपकी बॉडी को देना है और कितना बाहर करना है उसको छान के उन्होंने बाहर कर दिया। तो छोटा सा किडनी का बहुत बड़ा काम है, इसीलिए किडनी को, किडनी का सही ख्याल रखना बहुत ज़रूरी है। तो यूरिनरी सिस्टम के बारे में समझते हैं हम। तो यूरिनरी सिस्टम में जो है कि दो किडनीज है, दो यूरेटर है और एक ब्लैडर है और एक यूरेथ्रा है। दोस्तों, जो स्टोन है मोस्ट ऑफ किडनी को ख़राब नहीं करती है, वो होता है और बाहर निकल जाता है। लेकिन कुछ स्टोन ऐसा होता है जो कि यूरेटर में आकर के अटक जाता है। यूरेटर में आकर जब अटकता है तो वो यूरिन को ठीक से पास होते, पास आउट होने नहीं देता है और फ्लो बैक जाता है यूरिन का, यानी कि वो वापस किडनी की तरफ प्रेशर बनाता है। जब किडनी प्रेशर में आता है, प्रेशर बनाता है, अ, यूरिन को बाहर करने के लिए, लेकिन वहाँ रुकावट होने की वजह से वो बाहर नहीं आ पाता है, तो फिर जो है कि धीरे-धीरे किडनी जो है कि डैमेज होना चालू हो जाता है। और अगर साथ में यूरिन में इन्फेक्शन हो गया तो किडनी डिजीज़ होने के चांसेस और ज़्यादा बढ़ जाती है, क्योंकि आप जो, अ, यानी कि, अ, जो यूरिन वहाँ पे जमा हुआ है, रुका हुआ है, उसमें इन्फेक्शन होने के बाद में और भी जो है कि किडनी को ख़राब करने में, अ, ख़राब कर सकता है।
यानी कि एग्जांपल देख लीजिए कि कहीं पे रुका हुआ पानी बहुत दिन तक रुका हुआ रहा तो उसमें भी इन्फेक्शन हो जाता है। इसी तरह से वो तो एक वेस्ट प्रोडक्ट है जो कि यूरेटर और किडनी के बीच में अटका हुआ है ड्यू टू स्टोन, स्टोन की वजह से। तो वो अगर उसमें इन्फेक्शन हो गया तो किडनी डैमेज होने के चांसेस और बढ़ जाता है। इसीलिए अगर आपको किडनी स्टोन है तो समय समय पे अपना जो है कि आप सीरम क्रिएटिनिन और यूरिया, ब्लड यूरिया और यूरिन टेस्ट जिसमें कि एल्बुमिन, ये देख के बार बार चेक करते रहें कि किडनी आपका सही सलामत है कि नहीं है। अगर कुछ चेंजेस आ रही हैं तो ज़्यादा वेट मत कीजिए। तो कहने का मतलब ये था कि अगर किडनी स्टोन आपको है और कोई डॉक्टर ने इंस्ट्रक्शन दिया है आपको कि आप एलोपैथ वाला, आयुर्वेद वाला, होम्योपैथ वाला, कि आपको इतना दिन दवाई खाना है, इतना दिन में अगर दवाई खाने के बाद अगर आपका नहीं निकलता तो फिर दोबारा मुझसे मिलना है, तो उस गाइड, उस, उसको आप फॉलो कीजिए। जब डॉक्टर साहब आपको बुलाए हैं दोबारा जाके दिखाइए कि सर मेरा स्टोन अभी तक पास आउट नहीं हुआ है, हुआ है कि नहीं हुआ है, आप एक अल्ट्रासाउंड करा के देख लीजिए दोबारा से। तो कहने का मतलब है कि अगर लंबा समय तक, यानी कि वैसे तो स्टोन कुछ हफ्ते के अंदर में अपना आप निकल जाता है बिना ट्रीटमेंट का, बिना दवाई का, या फिर थोड़ा बहुत दवाई देने के बाद में दवाई के थ्रू या फिर बिना दवाई के थ्रू स्टोन को वहाँ से निकलना ही होता है, निकल ही जाता है। लेकिन अगर लॉन्ग टर्म तक आपका स्टोन अटका हुआ है तो उसको आप मत छोड़िए लंबा समय तक के लिए, क्योंकि अगर आप लंबा समय तक स्टोन छोड़ेंगे तो वो रुकावट पैदा करेगा और वो रुकावट जो होगा, जैसे कि आपका यूरेटर है बहुत सॉफ्ट होता है, बहुत सॉफ्ट नली होता है, अगर उसमें स्टोन बार बार उसमें जो है कि आकर के अटकेगा और बार बार उसको जो है कि नुकसान करेगा, चोट पहुंचाएगा, तो फिर धीरे धीरे वो स्ट्रॉन्ग होने लग जाएगा, तो धीरे धीरे वो सख्त होने लग जाएगा और जो सख्त होगा तो फिर जो कि और भी रुकावट पैदा करेगा। जितना रुकावट पैदा करेगा उतना ही किडनी को प्रेशर लगाना पड़ेगा यूरिन को बाहर करने के लिए, और यूरिन बाहर होगा नहीं तो फिर धीरे धीरे किडनी डैमेज होना चालू हो जाएगा और अंत में ऐसा होगा कि वो किडनी नॉन फंक्शनिंग हो जाएगा, यानी कि किडनी आपका बिल्कुल भी काम नहीं कर रहा होगा। लेकिन ऐसा केस बहुत रेयर होता है और नहीं होता है ऐसा भी नहीं, होता भी है। तो इसीलिए अगर आपको डॉक्टर ने जो इंस्ट्रक्शन दिया है उसको आप फॉलो कीजिए। अगर आपका एक डेढ़ महीने के अंदर में नहीं निकल रहा है स्टोन तो स्टोन, स्टोन को मत पालिए। जो बेस्ट सलाह है आप डॉक्टर से जाकर लीजिए, जो बेस्ट है अगर निकलवाना, निकलवाना पड़े तो उसे निकलवा लेना चाहिए। बहुत लंबा समय तक के लिए स्टोन को यूरेटर में छोड़ना ठीक नहीं होता है। तो दोस्तों, जैसे कि आपको मैंने ये इन्फॉर्मेशन दिया कि अगर Kidney stone, kidney stone तो हम लोग बोलते हैं किडनी स्टोन, एक्चुअली में क्या है कि किडनी स्टोन कहाँ पे है, लोकेशन ट्रैक करना बहुत ज़रूरी है। वो किडनी के अंदर में है या फिर यूरेटर के अंदर में है, यूरेटर में कहाँ पे है, अपर यूरेटर में है, मिडल में है या लोअर में है, या फिर वो ब्लैडर के अंदर में आया हुआ है, कहाँ से ऑब्स्ट्रक्शन वो चालू किया है, ये देखना ज़रूरी है। मोस्ट ऑफ जो है कि जब स्टोन किडनी से बाहर निकलने की कोशिश करता है तभी जो कि सडन और सीवियर पेन होता है। ऑलमोस्ट स्टोन किडनी के अंदर पड़ा रहता है लेकिन कोई दर्द नहीं होता है। जैसे ही वो बाहर आना चालू कोशिश करता है या बाहर आकर अटकता है तभी दर्द चालू होता है। लेकिन ऑलमोस्ट आज तक जितना पेशेंट को मैंने देखा है, मोस्ट ऑफ पेशेंट्स को जो कि स्टोन हफ्ते में, दो हफ्ते में, लास्ट मंथ में वो निकल जाता है। अगर नहीं निकल रहा है, अटका हुआ ही है, कोई परेशानी नहीं है, तो बीच-बीच में आप अपना किडनी फंक्शन टेस्ट और यूरिन टेस्ट और बीच में अल्ट्रासाउंड करा के देखते रहें कि वो अपना लोकेशन चेंज कर रहा है या नहीं, कहाँ पे है, और आपका किडनी फंक्शनिंग कैसा है, फंक्शन कैसा कर रहा है, क्रिएटिनिन कैसा है, और साथ में आपकी जो यूरिया कैसा है, और यूरिन में एल्बुमिन तो नहीं आ रहा है। अगर ये सब कुछ नॉर्मल तो किडनी आपका सेफ है। अगर इसमें कोई प्रॉब्लम है तो आपका जो कि आपको वेट नहीं करना चाहिए। अगर क्रिएटिनिन बढ़ गया है, यूरिया बढ़ गया है और आपका यूरिन में एल्बुमिन के एल्बुमिन्स बढ़ गए हैं तो आपको वेट बिल्कुल नहीं करना चाहिए। तुरंत जो है कि आपको डॉक्टर को दिखाना चाहिए और इसका जो है कि सही जो भी ट्रीटमेंट है वो करवाना चाहिए। अगर डॉक्टर साहब बोलते हैं निकालना पड़ेगा तो निकालना चाहिए, क्योंकि वो डॉक्टर साहब आपको कभी गलत रास्ता, गलत राय देंगे नहीं। Thank you so much for watching my video. अपना बहुत ख्याल रखिएगा।